दोस्तों Jai hind, मैं प्रदीप, मैं आपको मेरा एक नया एपिसोड Jai hind में आपको स्वागत करता हूं। दोस्तों जब तक ये धरती रहेगा, जब तक ये अंबर रहेगा, तब तक हमारा देश का जो वीरों शहीद हो गए उनका नाम हर दिन के लिए लिखा रहेगा। दोस्तों कैसे होते हैं वो वीरों जो अपना प्राण को अपना मातृभूमि के लिए गवा देते हैं और शहीद हो जाते हैं। हाँ दोस्तों, आप एक भारतीय है और भारतीय सेना के ऊपर भारतीय होने का गर्व है और भारतीय सेना के ऊपर गर्व है। तो ऐसा एक मैं जाबाज शहीद का बात आज करने वाला हूँ जिसको आप सभी लोगों को सुनना जानना ज़रूरी है और ये जवानों जो हमारा नया पीढ़ी है उनको इसके बारे में जानकारी लेना बहुत ज़रूरी होना चाहिए, ज़रूरी है। दोस्तों आज एक ऐसा एक मैं शहीद के बारे में बताने के लिए जा रहा हूँ जो कि अपना प्राण को अपना मातृभूमि के लिए गंवा दिया और वो कई सारी अपना मंजिलें, अपना ऑपरेशन, अपना मिशन को सक्सेस पाते हुए आगे बढ़ गया। हाँ दोस्तों, दोस्तों मैं उस पिता माता को नमन करता हूँ जो अपना चिरागों को भारत का, भारत माता का पास भेज देते हैं और उन मात, उन जवानों को मैं आज नमन करता हूं जो कि अपना देश के लिए अपना जान गंवा देते हैं। और हमारा जो माता पिता है अपने बच, अपने चिरागों को अपना बॉर्डर को भेज के अपना देश के लिए अपना जो काम करते हैं, मैं उन लोगों को आज सौ सौ नमन करता हूं और जवानों को नमन करता हूं जो कि हमारा देश के लिए काम करके और हमारा देश का गर्व रखते हैं और हमारे देश का दूसरा जो चिराग है उनको सेफली रखते हैं। हाँ दोस्तों, आज मैं ज-, आज मैं जिसके बारे में बात करने वाला हूँ उनका जो नाम है क्या, sudhir kumar Walia. हाँ दोस्तों, ये sudhir kumar Walia को Rambo कहा जाता है। Rambo का मतलब आपको पता होगा दोस्तों, आप फिल्म में, मूवी में Rambo के बारे में सुने होंगे। Rambo ये होता है जो कि कभी हार नहीं मानता और हर जगह में सफलता को चूम के ही पीछ-, आ, नीचे आके पहुंचता है और अपना आगे जाके ही रिटर्न करता है। हाँ दोस्तों, मैं आज इसको जो हमारा sudhir kumar Walia उनको Rambo क्यों कहा गया है वो भी आपको बताऊंगा। दोस्तों ये स्टोरी शुरू होता है 26 मई 1967, ऐसा एक जो हमारा हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश है कांगड़ा जिला में एक ऐसा बच्चा वालिया परिवार में जन्म हुआ जिसका, जिस, जिसने अपना मातृभूमि के लिए सेवा किया और अपना जान दे दिया। हाँ दोस्तों, उनका पिता का नाम था, नाम जो वालिया थे वो हमारा भारतीय सेना में एक जवान के हिसाब में काम करते थे और उन वो टाइम में उनका सैलरी भी इतना खास नहीं था और उनका बेटा जन्म होने के बाद, पैदा होने के बाद दो साल जब क्लास टू में यूपी मीडियम यूपी स्कूल में पढ़ने के लिए जा रहा था तो उस टाइम में उनका पापा उनको गवर्नमेंट स्कूल में एडमिशन कर दिए, क्योंकि आर्थिक स्वच्छता इतना अच्छा नहीं था आज की तरह। दोस्तों, जब वो गवर्नमेंट स्कूल को जाने लगे तो उस टाइम में बोरी लेके जाते थे बैठने के लिए, क्योंकि उस टाइम में बेंच का सुविधा स्कूल में नहीं था। तो एक दिन वो गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे को देखते हुए वो एक दिन उनका पिता से बोले कि पापा, मैं ये गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ने के लिए इच्छुक हूँ, क्या मैं गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ सकता हूँ? उनका पिता उनको भारी आवाज़ में ये बताए कि बेटा, जो स्कूल के बारे में तुम बात कर रहे हो, गवर्नमेंट स्कूल के बारे में, वो स्कूल में मेरा ऑफिसर का बेटा और बेटियां पढ़ाई कर रहे हैं और तुम वो स्कूल में पढ़ाई करने के लिए तुमको बहुत मेहनत करना पड़ेगा और आगे बढ़ना पड़ेगा। तो उसी दिन से Rambo जो अपना दिल में ये जगह बना दिए कि एक दिन वो बड़े होंगे और मेहनत करके आगे बढ़ेंगे। और उनको माँ को वो ये कहा करते थे कि माँ, मैं जब बड़ा होऊंगा तो उस टाइम में मैं आर्मी में ज्वाइन करूंगा और आर्मी ऑफिसर बनूंगा। ये इरादा उनका छोटे छोटे टाइम से ही उनके पास था और ये इरादा की वजह से आगे बढ़ गए। और उनका माँ को ये बोला करते थे कि माँ, मैं कभी कोई दुर्घटना में नहीं मरूंगा, मैं कोई बीमारी में नहीं मरूंगा, मैं मरूंगा तो अपना देश के लिए मरूंगा और देश के लिए मर के जो अपना तिरंगा लिपटा हुआ घर को आऊँगा। तो वो जो बात किए थे वो बात का सौ प्रतिशत वो प्रूव किए और प्रूव करके दिखा दिए। दोस्तों, बच्चा सुधीर, उसका दिल में जो लगन था उसके लिए अपना घर से 40 किलोमीटर दूर वो सैनिक स्कूल में भर्ती हुए और वो अपना पढ़ाई ख़त्म करने के बाद वो एनडीए के लिए तैयार किए और उनका एनडीए में भर्ती होने के लिए जो आशा वो सफल हुआ बेंगलुरु में। जब बेंगलुरु को, बेंगलुरु में उनका एग्ज़ाम सेंटर था एनडीए के लिए, तो उस टाइम में उनके पापा को वो ये पूछे हिमाचल से बेंगलुरु जाने के लिए, बेंगलुरु आने के लिए उस टाइम में दो हज़ार रुपये का ज़रूरत होता, क्योंकि उस टाइम में ना कोई उनका रिश्तेदार बेंगलोर में था, ना उनका कोई पहचान वाला बेंगलोर में था। तो इसके लिए उनको पिता को वो आदेश लिए और बेंगलुरु को चल पड़े अपना एनडीए कैरियर को आगे बढ़ाने के लिए। और उस टाइम में उनको पिता उनको दो हज़ार के जगह तीन हज़ार रुपये दिए थे, क्योंकि उनका कोई आसपास में था ही नहीं। तो जब वो बेंगलोर को आए और बेंगलोर में एग्ज़ाम दिए और उनका इंटरव्यू हुआ और एनडीए के लिए वो सिलेक्ट हो गए। तो उस टाइम में दोस्तों अभी जैसा फ़ोन का फैसिलिटी नहीं था, तो चार दिन के बाद उनका घर में उनको पिता को ये लेटर मिला कि आपका बेटा एनडीए के लिए सिलेक्ट हो गया। तो दोस्तों उनका जो आगे बढ़ने का जो अदम्य साहस आई में एनडीए में आगे बढ़े और एक दिन एक ऑफिसर होके वो उन नाइनटीन हंड्रेड, नाइनटीन हंड्रेड एटी एट, अठासी को उनको एक ऑफिसर करके चुना गया। और जिस दिन उनका बेटा ऑफिसर बन रहा था, जिस दिन बेटा सुधीर बन गया था Major sudhir kumar Walia, उस दिन उनका पापा और माँ का आंख में आंसू आ गया था और उनका पापा का दिल मन में ये गर्व था कि मेरा बेटा मेरा नाम आज ऊंचा कर दिया और ऊंचा करके मेरे को बहुत आगे ऊपर उठा दिया। जब दोस्तों एक बेटा खुशी होता है, आपको पता है क्या, जब एक दोस्त एक पिता खुशी होता है, मैं आपको बताता हूँ, जब उसका बेटा अपना नाम कमा के ऊपर बढ़ता है और पिता से ऊपर बढ़ जाता है, उसी दिन पिता का दिल सबसे ज़्यादा खुशी होता है। दोस्तों ये वालिया जो हमारा sudhir kumar Walia, उनका नाम जैसे था सुधीर, उनके ऐसे ही धैर्यवान थे और आगे बढ़ने का क्षमता और शक्ति उनके पास ऐसे ही था। तो दोस्तों उस टाइम में हमारा देश का पास में जो श्रीलंका है, उस टाइम में बहुत अशांति का परिस्थिति सृष्टि हुआ था। तो उस टाइम में श्रीलंका में बहुत सारा गोलीबारी और लोगों का सेफ्टी भी नहीं था। तो इस टाइम में हमारा भारतीय सेना से सत्रह हजार सेना को श्रीलंका को भेज दिया गया शांति दूत के हिसाब में। तो ये शांति दूत के हिसाब में जो थे major, major sudhir kumar Walia, वो भी सिलेक्ट हुए और अपना जो सदस्य को लेके वो सुदूर अपना जो श्रीलंका चल पड़े। और श्रीलंका में दो साल तक बहुत सारा मिशन वो हैंडल किए, ऑपरेशन हैंडल किए और ऑपरेशन में सक्सेस भी मिला उनको। और दो हज़ार में हमारा भारतीय सेना, सेना हमारा भारत इंडियन इंडिया ये डिसाइड किया कि हमारा भारतीय सेना को वापस ले ले। तो उस टाइम में दो हज़ार में भारतीय सेना को वापस बुला दिया गया श्रीलंका से। और उस टाइम में हमारा वो कुछ जवान एक हज़ार का आसपास कुछ जवान भी वो श्रीलंका में शहीद हो गए थे। तो ये था उनका पहला मिशन। उनका दूसरा मिशन जो सियाचिन में था, और सियाचिन में उसके बाद उनको छः छः महीने के लिए दो बार उधर डिप्लॉयमेंट किया गया। सियाचिन में दोस्तों माइनस फोर्टी फाइव डिग्री का जो कोल्ड होता है, जो अपना जो ब्लड, वो ब्लड भी बर्फ बन जाता है। तो सबसे उधर ये तकलीफ है, दुश्मन को हैंडल करना इतना तकलीफ नहीं है, और कोल्ड में खड़ा होके ड्यूटी करना उससे ज़्यादा तकलीफ है। दोस्तों ये सियाचिन, इसमें दो बार वो छः छः महीने के लिए काम किए। फिर उनको ऐसा एक उनको मिशन दे दिया गया जिसमें जिसके लिए वो बने ही नहीं थे। तो उस टाइम में उनको उनका हेड ऑफिस को बुला दिया गया और तीन जाट का रेजिमेंट का वो जो मेजर थे, तो उस टाइम में उनको कुछ ऑफिशियली काम दिया गया जो कि वो उस काम में संतुष्ट नहीं थे। वो डेस्क के ऊपर काम करना और ऑफिस को आना और फिर ऑफिस से जाना, वो बने नहीं थे उसके। तो sudhir kumar Walia, major sudhir kumar Walia का जो नेक्स्ट मिशन था वो था nine para SF. Nine para SF regiment ऐसा एक रेजिमेंट है, आपको पता रहेगा, वो जल, स्थल और आकाश किधर भी जाके शत्रुओं को निपात करता है। तो ऐसा रेजिमेंट में उनको अपॉइंटमेंट मिला और बाद में वो खुद अपने को प्रूव करने के लिए ऐसा बहुत सारा मिशन किए जिसमें वो सक्सेस हुए। दोस्तों, मैं आपको एक बात बता दूं कि उनको जब दिल्ली, उनको जब हेडक्वार्टर बुला दिया गया और उनको ऑफिशियल वर्क दिया गया, तो उस टाइम में वो अपना जॉब्स में कभी हैप्पी नहीं थे। तो उस टाइम में जाके उनका जनरल मलिक को ये बोले कि sir please permit me to go for my mission and I want to fight with my enemies, with our enemies. दोस्तों, जिस टाइम में हमारा kargil का वार छिड़ गया था और kargil में उनका जो सैनिक थे, उनके जो सोल्जर थे, वो लोहा ले रहे थे। तो दोस्तों, kargil युद्ध का एक दिन पहले 25 जुलाई 1999 उस दिन उनको kargil को भेज दिया गया। और kargil को भेजने से पहले उस टाइम में जनरल मलिक उनको एक ही क्वेश्चन किए थे कि तुम तो, तुम पहाड़ के बारे में थोड़ा अपना नॉलेज बढ़ा दो तो जाके तुम उधर लड़ सकते हो। तो उस टाइम में उनका ये आवा-, ये आंसर था कि सर मैं पहाड़ी हूँ, पहाड़ के बारे में मेरे को बहुत सारी जानकारी है। तो उसी दिन वो अपना मिशन को निकल पड़े। और उस टाइम में, अ, जब kargil का बहुत सारा हमारा वीरो जवान जो कि ऑलरेडी और बहुत सारा जो हमारे शत्रुओं को पीछे धकेल चुके थे, मगर जोली टॉप बोल के एक टॉप था जिसमें अभी भी वो पाकिस्तानी, पाकिस्तानी सैनिकों ने अपना डेरा डालकर रखा था। तो उस टाइम में वो आगे बढ़े और अपना जो मशीन गन के साथ आगे बढ़ते हुए वो इतना 45,000 ऊपर के जो टॉप है उसमें चढ़ने लगे और चढ़ के उनको आमने सामने से ही निपात कर दिया। और उसमें हमारा भारतीय का 4-5 सेना जो कि घायल भी हो गए थे और कुछ 4-5 सेना वो लोग। दोस्तों, लास्ट में यही हुआ जो होने वाला था, जो हमारा kargil में हमारा वीर जो कि, अ, वालिया, मेजर वालिया ने जीत हासिल की और हमारा तिरंगा उधर गाड़ दिया और जो सैनिक जो पाकिस्तानियों को पीछे धकेल दिया। तो दोस्तों, मैं आपको ऐसा जो सूरवीर इसको इसके लिए Rambo करके बोला जाता है कि जो अपना काम को आगे देखता है और काम में सफलता पा के आता है, इसके लिए तो उनको Rambo करके बोला जाता है। दोस्तों, ऐसा वो हर एक युद्ध में आगे बढ़ बढ़े गए, बढ़ते गए और वो उनको उधर आ, हमारा कारगिल के वार ख़त्म होने के बाद उनको ये आ, हमारा सेना का तरफ से उनको ये वीर चक्र अवार्ड देने के लिए बात हो रहा था। तो उस टाइम में ट्वेंटी उसी साल 28 अगस्त का रात को एक मैसेज आता है हमारा आ, इंडिया इंडियन सोल्जर को, हमारा इंडिया सोल्जर का मैसेज आता है कि जो जम्मू का पुलवामा क्षेत्र में एक जंगल है, जो जंगल में संत्रासवादी छिपे हुए हैं और वो अनुप्रवेशकारी इंडिया को प्रवेश करने के लिए अपना रास्ता ढूंढ रहे हैं। तो उस टाइम में हमारा भारतीय सेना इनको जो वालिया को, मेजर वालिया को वो दायित्व दिया और मेजर वालिया खुद वो काम के लिए आगे बढ़ गए। और उस टाइम में जब वो पुलवामा क्षेत्र में, जम्मू के पुलवामा क्षेत्र में जब अंदर घुसे तो जंगल के अंदर रात भर वो चार पांच जो अपना सैनिक थे, जो सोल्जर थे, जिनको लेके गए थे, वो रात भर ढूंढते रहे, मगर संत्रासवादी किधर है उनको अता पता कुछ नहीं चला। तो जैसे सुबह हो सुबह हो रहा था तो उस टाइम में उनको कुछ आवाज़ सुनाई दिया, जो कि आवाज़ का पीछे पीछे वो चले। तो आवाज़ का पीछे पीछे जाते वो देखे कि उनका सामने कोई दिखाई नहीं दे रहा है। तो वो रेंगते हुए वो पहाड़ का जो जंगली पहाड़ है, पहाड़ के ऊपर चढ़े रेंगते हुए, और उस टाइम में वो देखे कि उनका सामने दो नौज दो जवान जो कि दो शत्रु, अपना सशस्त्र शत्रु खड़ा है और कुछ नीचे उनका जो कुछ घाई है, घाई के अंदर में कुछ छिपे छिपे होके बैठे हुए हैं संतरासवादी। तो इमीडिएट वो एक जो आ, उनका सशस्त्र जो शत्रु था उसको निपात कर दिए और उसको अपना रिवॉल्वर से गोली से उसको मार डाले। तो उस टाइम में दूसरा जो था वो कूद के अपना जो ठिकाना था, ठिकाना में पहुंच गया और सभी को ये इसके बारे में बता दिया है कि कोई इंडियंस ऑफिसर हमको ढूंढने के लिए आ गया। तो ये लोग रेडी हो गए और उस साथ में वो अपना रेडियो में अपना जो सैनिक थे, अपना पास में जो सोल्जर थे, उनको ये मैसेज दिए कि ये प्लेस को आ जाओ और हमारा ऑपरेशन अभी हमको पूरा करना है। हाँ दोस्तों, वो जो बोले थे वो किए और उसी टाइम में अपना सामने जिसको भी देखे वो अपना जो मशीन गन मशीन गन निकाल के वो मशीन गन से उनको ढेर कर दिया। और इसके साथ जो चलते हुए वो कुछ गोली उनका आके उनका छाती में लगा, कुछ गोली आके उनका हाथ और पैर में लगा और बुरी तरह से जख्मी हो जख्मी हो चुके थे। और उस टाइम में वो तब तक अपना वाकी टॉकी, अपना जो रेडियो सेट में ये मैसेज देते रहे कि जब तक हम शत्रुओं को विनाश नहीं करेंगे तब तक हम रिटर्न नहीं जाएंगे। तो यही हुआ दोस्तों, और वो सभी शत्रुओं विनाश हुए। और जैसे ही वो बाकी अपना जो रेडियो सेट में अपना ऑफिसर को मैसेज दिए कि मेरे को इधर से ले ले, ले लीजिए, तो उस टाइम में उनको हेलीकॉप्टर में उनको ले लिया गया। मगर उस टाइम में इतना उनसे खून बह चुका था और उनका इतना जख्मी हो चुके थे कि वो मेडिकल लेते हुए रास्ते में शहीद हो गए, अपना देश मातृका के लिए अपना जीवन को बलिदान कर दिए। तो दोस्तों, ऐसा वीर जो अपना देश के लिए अपना जान कुर्बान करने के लिए रेडी है, और ऐसा माता पिता जो अपना अपना चिरागों को देश देश मातृका का सेवा के लिए अपना देशवासियों के चिरागों को सेफली रखने के लिए बॉर्डर को भेजते हैं। मैं मैं मेरा तरफ से, मेरा अंतर से उनको लाख लाख नमन करता हूँ और देश के लिए प्रणाम करता हूँ। तो दोस्तों, आपको कैसे लगा मेजर सुधीर वालिया का ये कहानी? आप ज़रूर मेरे को मेरा यूट्यूब चैनल में बताइए, और यूट्यूब चैनल में आप कमेंट करेंगे तो मैं मेरा आपका सभी कमेंट मैं देखता हूँ और मेरे दिल को सुकून पहुँचता है कि मैं कुछ देश के लिए कर पाता हूँ और जो जवान, जो हमारा जवान है, जो हमारा देश के लिए शहीद हो गए, उनके बारे में कुछ बता सकता हूँ और हमारा जो नया पीढ़ी है आगे वो उनके बारे में जान के कुछ आगे हमारे देश के लिए कर सकेंगे। दोस्तों, मेरा तरफ से ही है कि आप लोग सभी लोग खुश में रहिए, खुशी बांटते रहिए। और मेरे तरफ से आप सभी लोगों को एक ही रिक्वेस्ट है दोस्तों, आप इंडियन से तो आप एक लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों, मेरा तरफ से आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद कि आप अभी तक मेरा वीडियो में बने रहे और मेरा वीडियो को एंजॉय करते रहे। तो मेरा तरफ से सभी को Jai hind और जय भारत।